नमस्कार। आज पूरा देश देशभक्ति के रंग में रंगा हुआ है और हर घर पर तिरंगा लहराए जाने की तैयारी है। ऐसे में ये गौरतलब और गौरवपूर्ण बात है कि हमारा चूरू 1930 में यह झंडा यहाँ चूरू में फहराया गया था। 26 जनवरी 1930 को। ये देश के चुनिंदा शहरों में से, चुनिंदा स्थानों में से चूरू है जहाँ ये झंडा 1930 में जब अंग्रेज़ों की सरकार थी, अंग्रेज़ों का राज था, तब फहराया गया था। चूरू में यहाँ के स्वतंत्रता सेनानी आदरणीय चंदनमल जी बहड़ ने अपने साथियों के साथ ये झंडा फहराया था और हमें खुशी है कि आज हम चंदनमल जी बहड़ के पुत्र श्री रामगोपाल जी बहड़, जो यहाँ सभापति भी रहे हैं, उनके साथ हैं और आज हम उसी घटना पर और उस परिवेश पर चर्चा करना चाहेंगे रामगोपाल जी के साथ। सबसे पहले रामगोपाल जी, आपको बहुत बहुत नमस्कार, आपका अभिनंदन। शुरुआत चर्चा की करना चाहेंगे 26 जनवरी 1930 की उस घटना से ही। उस घटना की पृष्ठभूमि क्या है, उस घटना में किस तरीके से पूरी कार्रवाई को अंजाम दिया गया और क्या उसके परिणाम रहे।
शुरू में स्वामी गोपाल दास जी सर्वहितकारिणी के संस्थापक भी थे। चूरू की सरकार सर्वहितकारिणी सभा को ही माना जाता था। तो जितने भी जनजागृति के कार्यक्रम चूरू में हुए वो सब स्वामी जी की प्रेरणा से और उनके सानिध्य में हुए। वो उनके जो संगठन था उसके सर्वोच्च वही थे।
जी
जितने जनजागृति के काम जो थे वो स्वामी जी काफ़ी वर्षों से चूरू में कर रहे थे और उनके सहयोगी जो टीम के सदस्य थे उन सब ने 1929 में ही यहाँ डिबेटिंग क्लब भी चालू कर दिया था, इसमें नवयुवकों को प्रेरणा दी जाती थी कि जनजागृति क्या होती है, तुम लोगों को क्या करना।
जी।
डिबेटिंग क्लब भी बनी। फिर 1929 में चूरू के लोगों ने, स्वामी जी की पार्टी ने, और भी चूरू में सबसे पहले नगर पालिका के चुनाव करवाए, जिसमें 4 सदस्य उनकी पार्टी के चुने गए।
जी।
तो इस तरह से जन जागृति का केंद्र जो है उसको जो संस्थागत रूप दिया जाता है वो नगर पालिका का मंच हुआ।
जी।
उसमें स्वायत्तता की बातें भी होती थी, नागरिक अधिकारों की बात होती थी और लिटरेसी की बात होती थी।
जी।
चूरू में 4 प्राइमरी स्कूल खुली, जो भी इस पार्टी की देन थी, और ये सारे काम होते थे।
जी।
और उसके साथ साथ राजनीतिक घटनाचक्र भी चलते थे। बार बार यहाँ चूरू राजस्थान में कोई बीकानेर स्टेट में ज़्यादा अखबार वगैरह कोई थे नहीं, तो ये बाहर भेजते थे, आर्टिकल लिखते थे।
जी।
डिबेटिंग क्लब के माध्यम से नवयुवकों को प्रेरणा दे करके जो राष्ट्रीय नेता क्या चाहते हैं, उनकी क्या डिमांड है, क्या आंदोलन चल रहा है, उनसे सबको अभिज्ञ करवाया जाता था।
जी।
इस तरह से चुनाव हो गए 1929 में। ये लोग चुनाव में चुने गए और उनको इन्होंने अपना हितकारी दल के नाम से इन्होंने चुनाव लड़ा और राजा की नज़र में बीकानेर स्टेट की जो किंगडम थी वो हमेशा से ही स्वामी जी और उनकी पार्टी के प्रति सशंकित रहते थे।
जी।
रिपोर्टिंग होती थी जैसे आजकल पॉलिटिकल पार्टी की रिपोर्टिंग होती है। तो उस वक्त अब इधर से क्या हुआ कि स्वामी जी गए हुए थे ऋषिकेश।
जी।
1929 में ऑल India कांग्रेस, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी, उन्होंने लाहौर अधिवेशन में तिरंगा झंडा फहराया था रावी नदी के किनारे, पहली बार देश में।
पहली बार देश में।
तो उन्होंने बाद में निर्णय लिया कि आगामी 26 जनवरी को और पूरे देश में पूर्ण स्वतंत्रता का आह्वान ऐलान किया जाएगा और उसके प्रतीक के रूप में सब जगह तिरंगा झंडा फहराया जाएगा।
जी।
उसी के हिसाब से ये लोग प्रेरित होकर के, क्योंकि नेताओं के भाषणों से, नेताओं के आंदोलन से ये स्थानीय लोगों को, नवयुवकों को परिचय करवाते थे, तो उससे प्रभावित होना स्वाभाविक था। और मंतव्य यही था, बीकानेर स्टेट जो थी, जितनी भी भारत की स्टेटें थी उनमें तीन ही गुलामी थी जनता के ऊपर।
जी।
एक, राजा लोग अंग्रेजों के गुलाम थे, राजाओं का राज जो था वो जमींदारों के माध्यम से, तो भारत राज इन स्टेट्स पीपुल जो थी उनके ऊपर तीरा शोषण होता था।
बिल्कुल त्रिस्तरीय व्यवस्था हो गई।
तो ये वैसे ही चूरू की थी। तो हालांकि चूरू को खालसा करके यहाँ तहसीलदार वगैरह की नियुक्ति हो गई थी, लेकिन फिर भी तीन ही गुलामी थी स्टेट्स पीपुल में, ये एक नॉन फैक्ट है।
जी। जी।
तो इन्होंने भी झंडा फहराया। इनका झंडा फहराने का ये तीन आदमी जो थे, जो विधिवत चुने गए थे, शांत वैद्य शांत शर्मा जी, स्वामी ये आपके वैद्य भालचंद जी शर्मा और चंदनमल बहड़ मेरे पिताजी, इन तीनों ने प्लान किया।
जी। जी।
गणपति दास जी महंत, गणपति दास बड़े मंदिर के महंत थे, वो भी बहुत शुद्ध विचारों के, और वो क्रांति में सीधा भाग तो नहीं लेते थे, लेकिन उनकी इसमें पूरी सहभागिता रहती।
जी। जी। जी।
तो वो भी आए हुए थे। इन लोगों ने उनसे सलाह की, क्योंकि स्वामी जी थे नहीं तो महंत जी से सलाह की। उन्होंने कहा कि ठीक है, करेंगे करेंगे। महंतगणपति दास जी मालवीय जी से, क्योंकि घनश्याम दास जी बिरला के वो अन्य निकट थे, वो गुरु भाई कहते थे उनको, इसलिए बड़े राष्ट्रीय स्तर के जो नेता लोग थे उनसे स्वामी गणपति दास जी का संपर्क रहता था, इसलिए वो भी उस भावना से ओतप्रोत तो थे ही।
जी। जी।
उन्होंने कहा कि भी ठीक है, अपने करते हैं। तो चूंकि जैसे आजकल हर आंदोलन में सीक्रेसी रखी जाती है, सीआईडी वाले पीछे फिरते रहते हैं।
जी। बिल्कुल।
स्वामी जी के मंदिर पर, सर्वहितकारिणी पर 24 घंटे पुलिस की नज़र रहती थी और बाकायदा रिपोर्टिंग इसी बात पर होती कि स्वामी जी क्या कर रहे हैं, ये उनके चेले चपाटी क्या कर रहे हैं, और स्वामी जी उनको भड़काते हैं। ये इसके डॉक्यूमेंट है मेरे पास, जिनमें वो कहते हैं कि स्वामी यहाँ की जनता को भड़काता है, राजा के खिलाफ भड़काता है, ये आंदोलन इस तरह से, ये पहले से पृष्ठभूमि थी उसकी, तो सब लोग थे उसमें।
जी। जी।
और तो इन्होंने प्लान किया कि अपने उन दिनों में ये सरदार विद्यालय स्कूल जो है, सरकारी स्कूल, उसके सामने एक पोदारों की हवेली है, घनश्यामदास जी पोदार की, वो बर्मा निवास करते थे।
जी।
वो आए हुए थे अपने इलाज के सिलसिले में, वो वैद्य भालचंद जी शर्मा के पेशेंट थे। इन लोगों ने सबने मिलके प्लान किया कि सुबह सेठ जी को भी ले चलते हैं और अपने धर्मस्तूप पर प्रोग्राम कर लेते हैं, और उसके पास में ही वैद्य भालचंद जी की बगीची थी, तो उसमें हम लोग इकट्ठा हो जाएंगे। और सभा में जो कर्मचारी काम करता था उसको झंडा दे के उन्होंने कहा कि तुम ये तिरंगा झंडा लेके थैले में डाल के अलग से आ जाना, ताकि तुम्हारे पर कोई डाउट नहीं करे।
जी। बिल्कुल।
ये लोग तो प्रस्थान कर गए। इनके साथ में गणपति दास जी भी थे ही, ये तीनों, ये भालचंद्र जी, वैद्यशांत शर्मा जी, चंद्रमल जी मेरे पिताजी, और एक अपने रामेश्वर लाल नेवाड़ा और रावतमल जी, ये कुछ लोग सब सुबह घूमने गए कि सुबह घूमने चलते।
जी।
तो घूमने में का उस वक्त उस कारण ये भी था वहाँ झंडा फहराने का, तो गढ़ में ही फहराया जा सकता था, लेकिन गढ़ में चढ़ने से और में सब उनको पता लगता है ये क्यों चढ़ रहे हैं।
जी। जी।
तो इन लोगों ने ये सब उस दिनों में लोग अर्ली राइजर ज़्यादा थे, सुबह बहुत जल्दी उठ जाते थे और सब उठ करके पार्क में, इंद्रमणि पार्क वगैरह इधर घूमने के लिए जंगल में जाते थे।
बिल्कुल।
तो इन्होंने देखा कि काफ़ी लोग संख्या में लोग घूमने जाते हैं, तो ये वहीं अगर इसको कर दिया जाए तो सब आम और ख़ास में सब जगह चर्चा हो जाएगी। तो इन लोगों ने इस प्रयोजन से ये भालचंद जी की बगीची गई और वहाँ इंतज़ार करते रहे, लेकिन वो कर्मचारी तो आया नहीं। वो राज के डर से, प्रकोप से वो डर गया कि ये हमारे मुझे और फंसाएंगे, तो प्रभावित हो गए, तो वो आ गए।
हाँ, स्वाभाविक है।
वो नहीं आए तो उन्होंने फिर देखा कि अब कैसे करें। तो इन चारों ने, सेठ जी को पता नहीं था कि ये क्या कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने क्या किया कि पिताजी गए और चंदालाल गार्ड थे रेलवे में, उनसे कहा कि आप वो झंडी दो पुरानी।
जी। जी।
उनको भी उन्होंने नहीं बताया कि हम क्या करने जा रहे हैं, वो राज का नौकर था। लेकिन वहाँ से लाल कपड़ा और एक हरा कपड़ा वहाँ से लाए। अब सफ़ेद कपड़े की समस्या हो गई क्योंकि तीन रंग मिले बिना तिरंगा बनता नहीं, इसलिए फिर वैद्य भालचंद जी के साफे से वो खादी पहनते थे।
जी।
और उन दिनों में छोटी सी बात है कि खादी पहनने वाले को शंका की दृष्टि से देखा जाता, उसके पीछे पुलिस पड़ जाती थी, ये खादी क्यों पहनता, खादी के प्रति।
जी। बिल्कुल, खादी एक प्रतीक थी।
तो ये उन्होंने उसमें से खादी का टुकड़ा फाड़ के दिया। अब सिलाई कैसे करें, तो ये थोर के कांटे से उसकी सिलाई कर करके और वे वहाँ से, तो सेठ जी पूछते रहे ये क्या कर रहे हो, बोले साहब ऐसे ही कर रहे हैं। तो वहाँ से वो लोग बोले चलो चल घूमने के निकलते हैं। वहाँ आकर के धर्मस्तूप पर वो जो खड़े हो गए और खड़े होकर के वो तिरंगा पिताजी लेकर के, क्योंकि वो उम्र में सबसे छोटे थे, और वो लोग खड़े रहे और वो सीधे ऊपर जा करके उन्होंने उसको टांगा।
जी।
और नीचे से महंत जी वगैरह सब थे, इन्होंने इनकलाब जिंदाबाद
जी।
ये हो गया। तो लोगों ने देखा कि ये क्या हो गया। तो ये बहुत सुबह सुबह की जल्दी अर्ली मॉर्निंग की बात थी। चूरू में चारों तरफ चर्चा हो गई, लोगों ने कहा कि ये तो झंडा ऊपर डाल दिया तो इसका मतलब ये चूरू स्वतंत्र हो गया।
जी।
तो इसकी रिपोर्टिंग जो हुई तहसीलदार की, तो वो जैसे पहले कहते थे नहीं स्वामी भड़काता है, राजा के खिलाफ भड़काता है और ये कोई विद्रोह कराना चाहता है, तो उन्होंने उसी लाइन पर ये रिपोर्टिंग की कि साहब इन्होंने चूरू स्वतंत्र हो गया,
जी। बिल्कुल। बिल्कुल, ये भड़काया जा रहा है।
भड़काया कि चूरू स्वतंत्र हो गया, तो वहां भी तहलका मच गया कि चूरू में ये क्या हुआ।
जी।
क्योंकि चूरू का एक इतिहास भी रहा है। यहाँ का जो ठाकुर था वो कभी उसने बीकानेर राज्य की राजा की कभी सत्ता मानी नहीं, तो चूरू हमेशा विद्रोही रूप में रहा।
सत्ता मानी नहीं। जी। जी।
तो ये बात उनके समझ में आ गई कि चूरू को तो स्वतंत्र कर दिया, इन्होंने स्वतंत्र घोषित किया। तो राजा को सूचना हुई, तोतापोती थोड़े दिन, एक दो दिन बाद में ही राजा महाराजा गंगा सिंह जो थे अपने गंगा लवाजमे के साथ खुद दिल्ली जा रहे थे, तो चूरू में रुके।
खुद आए। जी। जी।
तब उस दिन पिताजी और मास्टर बालचंद जी सारस्वत और ये स्वामी को ये वैद्य भालचंद जी शर्मा, वैद्यशांत शर्मा जी, ये तीनों आदमी गए।
जी।
तो स्टेशन पर ब्लैकआउट किया हुआ था और गंगा सिंह जी डब्बे से उतरे।
बिल्कुल।
इन लोगों को, किसी को, पब्लिक को, मतलब उनको ये पता नहीं था कि ये लोग आए हैं, वरना तो ये वहीं के उनको पकड़ा धकड़ी हो जाती।
जी। जी। जी।
ये पब्लिक को उनके पास नहीं आने दिया और गंगा रिसाले से वो घेर करके खड़े हो गए। उन्होंने कहा कि मेरे गंगा रिसाले के जवानों, तो उन्होंने जो खबा अंदाता के नारे लगाए और वो फिर उन्होंने कहा कि हमने तलवारों के जोर पर राज लिया है, ये झंडे से और से राज कर दिया, स्वतंत्र कर दिया, ये चलने नहीं देंगे, मेरे गंगा रिसाला तैयार है जिसका लोहा दुनिया मानती है।
जी। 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 बिल्कुल।
ऐसे कर करके उन्होंने धमका करके उन लोगों को मिलने नहीं दिया। वो गए थे इसलिए कि हम इंडियन नेशनल कांग्रेस का कार्यक्रम है, उसका हमने कोई शुरू को स्वतंत्र नहीं किया, हमारे का पार्टी का कार्यक्रम है और राष्ट्रीय कार्यक्रम है।
जी।
लेकिन उनको तो नज़दीक और पब्लिक को भी आने नहीं दिया, तो उनको भी नहीं दिया, तो वो वापस आ गए।
जी। जी।
उसके बाद में ये लोग गए दिल्ली, फिर गणपति दास जी चले गए थे, सेठ जी उसी एक दिन बाद में ही गाड़ी में बैठ के वो भी चले गए, ये तो मरवाएंगे कहीं के।
जी।
ये लोग गए तो वहाँ गणपति दास जी थे ही, गणपति उन्होंने मालवीय जी से मिलवाया। मालवीय जी ने कहा कि अरे तुम लोग ये क्या करते हो। मालवीय जी से गंगा सिंह जी के बहुत अच्छे रिलेशन थे।
जी
BHU में वो जीवन पर्यंत गंगा सिंह जी चांसलर रहे और मालवीय जी भी उदारवादी थे।
जी।
मालवीय जी का राष्ट्रीय कांग्रेस से भी संबंध था, काम अलग शैक्षणिक विकास का काम था, लेकिन वो थे इसी भावना में कि भी देश स्वतंत्र हो, देश में स्वराज्य प्राप्ति हो, इसलिए उसके पक्ष में ही थे।
हाँ, लेकिन उनका काम अलग तरह का काम था। बिल्कुल, वो उसी उसमें थे। जी
तो उन्होंने उनको वो बताया तो फिर कि साहब स्वामी जी थे नहीं, हम लोगों ने ये काम किया, ठीक है कोई बात। इधर से बीकानेर राज ने इन तीनों की सदस्यता सस्पेंड कर दी।
जी
और ये दरअसल में 1932 में जो मुकदमा बना बीकानेर षड्यंत्र केस, उसकी प्रारंभ हो गई थी कि भी पृष्ठभूमि हो गई कि इनको बाद में इनकी मेंबर और बड़े मंदिर को सीज कर दिया था।
जी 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 जी। पृष्ठभूमि यहाँ तैयार हो गई उसी सिलसिले में।
हाँ, उसी सिलसिले बड़े मंदिर को सीज कर दिया और इन तीनों की मेंबरशिप सस्पेंड कर दी। और ये क्रम चल गया कि भी इनकी और ज़्यादा रिपोर्टिंग, गहराई से रिपोर्टिंग करोगे क्या क्या करते हैं।
जी
तो जो स्वामी जी के अच्छे कार्य करते थे, जैसे बीड़ी छोड़वाना और करवाना, बनियों से पैसा लेके बीड़ी छुटवाना, तो उसको भी वो राजा के खिलाफ ही मानते कि ये अपना साम्राज्य कायम कर, साम्राज्य कायम कर।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं जागरूकता और लोगों को एकजुट करने का प्रयास।
इसके मेरे पास डॉक्यूमेंट है, उनकी रिपोर्टिंग, हाथ की लिखी हुई रिपोर्टिंग, कि वो कहते हैं कि भाई ये तो ये मोड़ा भड़काता है और ये सबको
जी। किसके हाथ की लिखी हुई रिपोर्ट?
सरकारी काम थे।
तहसीलदार, सरकारी रिपोर्ट। जी
तो इस तरह से ये झंडा फैला दिया गया और इसकी गूंज सब जगह, क्योंकि स्टेटों में कहीं नहीं था, न जोधपुर में था न और कोई जयपुर स्टेट में था, कहीं नहीं हुआ, ये चूरू में ही हुआ
जी जी। बताया जाता है कि पूरे देश में 5-7 ही ऐसी जगह थी जहाँ पे इस तरह का झंडारोहण छोटी जगह पे हुआ था।
झंडा, हाँ कोई जगह झंडा बनाई। और ये जो बीकानेर षड्यंत्र केस हुआ ना, ये भी भारत के 9 षड्यंत्र केसों में एक केस है, इसको एक केस माना जाता है।
जी। ओवरऑल इस घटना का फिर चूरू के परिवेश पर क्या प्रभाव पड़ा?
चूरू के परिवेश में तो जैसे आजकल होता है, जो सरकार से भयातुर है वो भयभीत हो गए, वो उन लोगों ने इनसे मिलना जुलना बंद कर दिया और ये एक तरह से जैसे समाज से बाहर कर देते हैं उस तरह की स्थिति इन लोगों की पैदा हो गई।
जी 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 जी
और उसके बाद में लोगों ने दूरियां बनानी चालू कर दी।
जी
और CID Delhi, हमारे मेरे पिताजी कहते थे, मेरी माताजी कहती थी कि ये यहीं फिरते रहते थे गली में, हमारे घर में जो कोई आता उसको पूछते क्यों गए थे, क्या बात है, क्यों गए थे, क्या, इस तरह से।
जी।
मेरे बड़े भाई जो महावीर प्रसाद जी, वो स्कूल में भी बच्चे उनसे दूर रहने लगे, टीचर्स उनको बात नहीं करते थे, उनको ऐसे ही समझाते थे कि तुम छोड़ दो स्कूल, हमारी दूसरी में चले जाओ, कहाँ जाए आदमी।
जी।
इस तरह का एक सामाजिक प्रकरण चालू हो गया जो इन सब से दूरी। और स्वामी जी के मंदिर में भी जाना आना कम हो गया।
जी।
इस तरह से ये
बहड़ साहब, एक स्वतंत्रता सेनानी का बेटा, एक स्वतंत्रता सेनानी का परिवार होने का गौरव एक तरफ है, दूसरी तरफ कोई व्यक्ति अगर क्रांति धर्मा होता है, विद्रोही होता है, तो उसके परिवार के लिए बहुत सारे संकट भी होते हैं। वो व्यक्ति सफल पारिवारिक व्यक्ति आमतौर पर नहीं होता है। तो इस तरह से आप कैसे अपने पिता को देखते हैं कि एक परिवार के रूप में या पिता के रूप में, मुखिया के रूप में, और ये सब चीज़ों की पृष्ठभूमि में किस तरह उनका जीवन रहा, कैसे आप देखते हैं?
उनका जीवन हम लोग को ही बहुत अच्छे। मेरे पिताजी और मेरे चाचा जी दो भाई थे,
जी।
दोनों में बहुत एक माता उनके बचपन में ही उनके पिता का देहांत हो गया था, तो माता ने ही उनको पाला पोसा।
जी।
दोनों भाइयों में बड़ा भारी प्रेम था, तो वो कमाते थे और पूरे परिवार का पालन होता था।
प्रेम। जी। अच्छा। जी।
पिताजी के आय का कोई साधन नहीं था। बीच बीच में कभी चले गए तो फिर वापस आ गए, फिर वापस आ गए, तो कष्ट में ही गुजरा और कष्ट में ही गुजरा।
बिल्कुल। जी।
और वो कष्ट उनके जीवन काल में भी रहा।
जी।
उनके लकवा हो गया तो मैं भी कलकत्ते से छोड़ करके यहाँ गया, लेकिन हमारे पूरा परिवार का खर्चा मेरे चाचा जी चलाते रहे।
जी। जी। जी।
और चाचा जी के लड़के, मैं पिताजी के पास सब लोगों ने मिलके मुझे कहा कि तुम जाके उनकी सेवा करो, तो वो लंबे समय तक लकवाग्रस्त रहे, तो मैं यहीं रखा होकर रह गया और बाहर नहीं जा सका।
जी।
लेकिन कभी इस दृष्टि से खाने के लाला नहीं पड़े, क्योंकि मेरे चाचा जी और मेरे भाई जो है वो आज भी आप देख रहे हो जितने सब काम है पैसे उन्होंने भेजे कि करवाओ।
जी। जी। जी।
तो हमारे परिवार में आपस में अभी तक बहुत प्रेम भाईचारा है।
जी।
तो आर्थिक दृष्टि से हम लोग कोई बहुत संपन्न भी नहीं हो पाए और कमी भी नहीं रही, कमी भी नहीं रही।
जी।
उसके बाद से मेरा सार्वजनिक जीवन है, वो अपने जीवन काल में उन्होंने शुरू में पेंशन भी नहीं ली थी।
जी।
बाद में जब पारिवारिक स्थिति से कि थोड़ी बहुत कुछ मदद है, लोगों ने कहा कि उनको ज़मीनें भी अलॉट हुई तो ज़मीन भी उन्होंने ली। आर.के.
अच्छा।
चतुर्वेदी गंगानगर कलेक्टर थे, उनके पास वो गए तो गए पंडित जी क्या करोगे आप, यहाँ तो सकोगे क्या इन सरदारों से होते, तो वो छोड़ दिया उन्होंने।
जी। जी।
तो ज़मीन भी नहीं मिली, स्वतंत्रता सेनानियों को मिलती थी, और पेंशन उन्होंने बरसों तक दी। बाद में जा कर के अपने यहाँ चूरू में कलेक्टर थे गजेंद्र सिंह जी कोटा के, उन्होंने कहा कि आपने ज़मीन भी नहीं ली, आपने कुछ नहीं, आप पेंशन तो ले, इसमें क्या दिक्कत है।
जी। जी।
तब उन्होंने बहुत लेट टाइम में अब अप्लाई किया। वो पेंशन कितनी आती थी, आज तो पेंशन आती है लोगों को, अच्छी पेंशन आती है, लेकिन उन दिनों में क्या मिलती।
जी।
तो तो जीवन उनका कभी वैसे भाई की वजह से वो कभी कष्ट में नहीं रहे, फाइनेंशियल कष्ट उनको कभी नहीं हुआ।
जी
उनकी इच्छाओं की उनकी इच्छा, पुराने आदमी थे, संस्कृत स्कॉलर थे, इसलिए उनकी कोई इच्छा भी नहीं थी कि वो ज़रूरत से ज़्यादा अपनी चादर से ज़्यादा इच्छा करे, ये करो वो करो, वो कुछ नहीं था।
जी
सामान्य जीवन था और पठन पाठन में जीवन बीतता था। कन्हैयालाल जी ढंड के वो शिष्य थे, वो संस्कृत के स्कॉलर थे। स्वामी जी वगैरह सब कन्हैयालाल जी के शिष्य थे।
जी
कन्हैयालाल जी प्रदीप जी के दादाजी। उन दिनों में ये स्कूलें तो होती नहीं थी, गुरुओं की स्कूल होती थी, उसमें वो लोग पढ़ते थे।
जी
अच्छा संस्कृत का, सब भाषाओं का, कई भाषाओं का उनको ज्ञान था।
जी
वो अपना उससे पठन पाठन करते थे, पाठ पूजा। उन्होंने आर्य समाज के जो वेद छपे हुए उनमें भी उन्होंने कमियां निकाली।
जी
जब उनके लकवा था तब वो बैठे बैठे यही काम करते थे।
जी
उन्होंने लोगों ने स्वीकार किया कि हमें मिसप्रिंटिंग हो गई है, और हम तो पठन पाठन में जीवन गुजरा।
जी
और मेरी सेवा से हो सकता है क्योंकि उनकी बोली बंद हो गई थी, वो खुश थे कि क्या थे मैं कह नहीं सकता, लेकिन लोग कहते हैं कि उनकी बहुत अच्छी सेवा हुई और मेरे से बन पड़ा वो मैंने सेवा की।
जी, अच्छी बात। बिल्कुल, बहुत अच्छी और सार्थक चर्चा आज 26 जनवरी 1930 के घटनाक्रम पर आदरणीय चंदनमल जी बहड़ के जीवन पर सार्थक चर्चा हुई। आदरणीय रामगोपाल जी इस क्षेत्र के समाज के, इस क्षेत्र के इतिहास के, राजनीति के एनसाइक्लोपीडिया की तरह हम इनसे घंटों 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 तक चर्चा कर सकते हैं, लेकिन समय की अपनी सीमाएं हैं। आज हम गोपाल साहब से इजाज़त लेंगे और दोबारा इनसे ऐसे ही मुद्दों पर चर्चा हम करते रहेंगे। आज आपने बातचीत के लिए अनुमति दी और इतनी अच्छी सार्थक चर्चा हमारे साथ की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।